Hello friends, welcome to Gulyani classes. आज हम Financial Market Operation के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक SEBI यानी कि Security Exchange Board of India start करने जा रहे हैं। दोस्तों, हमने Financial Market Operation के टॉपिक इंडियन मनी मार्केट पे नौ वीडियो लेक्चर्स बनाए थे। उम्मीद करता हूँ आपने वो वीडियो लेक्चर्स ज़रूर देखे होंगे। अगर आपने नहीं देखे हैं तो हम प्लेलिस्ट का एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहे हैं, जहां से आप हमारी अब तक की सभी वीडियोस Financial Market Operation की देख सकते हैं। देखिए, SEBI जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करता है और बहुत सारी क्लासेस के बहुत सारे सब्जेक्ट्स में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पर बहुत ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। Let's start start करते हैं SEBI. SEBI है क्या? देखिए, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के डिफरेंट एक रेगुलेटर अथॉरिटीज़ होती हैं। हर ऑर्गेनाइजेशन की अपनी एक रेगुलेटर अथॉरिटीज़ होती है। रेगुलेशंस की ज़रूरत क्यों होती है? क्योंकि उस ऑर्गेनाइजेशंस के लिए कुछ रूल्स बनाने होते हैं, कुछ रेगुलेशंस बनाने होते हैं, जिससे कि वो कोड ऑफ कंडक्ट को वो इंस्टीट्यूशंस फॉलो करे और एक स्मूथ फंक्शनिंग हो सके। अलग अलग सेक्टर्स के एक अलग अलग रेगुलेटर्स हैं, जैसे कि टेलीकॉम सेक्टर के लिए ट्राई है, T R A I, Telecom Regulatory Authority of India. ये जो है टेलीकॉम सेक्टर्स के लिए रूल और रेगुलेशंस बनाती है, जिससे कि टेलीकॉम कंपनियां फॉलो अप करती हैं और उनके जो भी फंक्शनिंग्स हैं, उनकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनसे जो भी इश्यूज़ हैं, उन्हें ट्राई सॉर्ट आउट करता है। इसी तरीके से एक बहुत फेमस रेगुलेटरी अथॉरिटी है I R D A, I R D A, Insurance Regulatory Development Authority. जो भी इंश्योरेंस सेक्टर है, चाहे वो लाइफ इंश्योरेंस है, चाहे वो जनरल इंश्योरेंस है, उसको पूरा जो रेगुलेशंस करता है वो ईडा करता है। तो जो ईडा जितने भी रूल्स और रेगुलेशंस बनाता है, सारी इंश्योरेंस कंपनीज को उसको फॉलोअप करना पड़ता है, क्योंकि इन रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ का ये भी मकसद होता है कि जो बिजनेस सेक्टर्स है, जो भी उनके अंडर में, वो भी ग्रो करे और साथ के साथ जो कंज्यूमर्स है उनको भी बेस्ट सर्विसेज मिले, बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ मिले उनमें पार्टिसिपेट करने की। इसी तरीके से कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करने के लिए जो रेगुलेटरी अथॉरिटी बनी वो बनी SEBI, यानी कि Security Exchange Board of India. देखिए, SEBI की ज़रूरत क्यों पड़ी? देखिए, कैपिटल मार्केट जो है काफ़ी टाइम से आ, आ, हमारे में काफ़ी हिस्ट्री से है, even before independence and after independence. तो स्टार्टिंग के अंदर जो है कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करने के लिए डिफरेंट लॉ लाए गए, डिफरेंट रूल्स बनाए गए, लेकिन वो सारे नाकार हुए। और सबसे बड़ी दिक्कत कब महसूस हुई? सबसे बड़ी दिक्कत महसूस हुई इन नाइनटीन नाइन्टीज़। नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब हर्षा मेहता स्कैंडल हुआ, बहुत ज़बरदस्त स्कैंडल, आज तक का सबसे बड़ा कैपिटल मार्केट का स्कैम है, स्टॉक मार्केट का स्कैम है, जिसे आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं और इसके ऊपर हम अलग से एक वीडियो लेक्चर भी बनाएंगे।
देखिए, हर्षद मेहता स्कैम ने पूरी स्टॉक मार्केट को हिला दिया इन नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर। तो उस वक्त एक ऐसी रेगुलेटरी अथॉरिटी की ज़रूरत महसूस हुई कि जो ऐसे रूल्स और रेगुलेशंस बनाए जिससे कि जो इन्वेस्टर का ट्रस्ट है वो बढ़े, इन्वेस्टर की जो ग्रोथ है वो बढ़े, इन्वेस्टर काफ़ी फेयरली जो ट्रांजैक्शंस हैं वो हो, जो ट्रांजैक्शंस हैं उनमें काफ़ी ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, जिससे कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो बड़े हेजिटेट ना करें स्टॉक मार्केट में आने के लिए। ज़्यादा डिस्कस हम आने वाले टॉपिक में करते हैं। स्टार्ट करते हैं need of sebi. SEBI की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? क्या SEBI से पहले कुछ नहीं था? ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसा हमने कि डिस्कस किया कि जैसे ही इंडिपेंडेंस से बिफोर ही कैपिटल मार्केट स्टार्ट हो गई थी, तो कैपिटल मार्केट के स्टार्ट होने से नेचुरली बात है उसके रेगुलेशंस भी टाइम टू टाइम किए जाते रहे। वो अलग बात है रेगुलेशंस जो हैं वो अलग अलग लॉ में किए गए, अलग अलग रूल्स के अकॉर्डिंग किए गए, लेकिन SEBI से पहले वो सारे ना काफ़ी महसूस हुए। एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ineffectiveness of capital control of capital issues. देखिए, सी सी आई बनाया गया, कैपिटल इश्यूज कंट्रोल भी कह देते हैं इसको, कंट्रोल ऑफ कैपिटल इश्यूज भी कह देते हैं। ये कंट्रोल ऑफ जो कैपिटल इश्यूज बनाया गया ये पहले अलग अलग टाइम पे बनाया गया। सबसे पहले तो बिफोर इंडिपेंडेंस भी कंट्रोल ऑफ कैपिटल इश्यूज था और वो डिफरेंस लॉ में था, डिफेंस एक्ट के अंडर में था, और फिर अलग अलग टाइम टू टाइम पार्लियामेंट के अलग अलग लॉज के अंदर इसको रेगुलेट किया गया। लेकिन जब nineteen forty seven after the independence इसको जो है एक अलग से ला इसको दिया गया, इसके लिए एक स्पेशल ला पास आउट किया गया, that is the capital issues continuous of control act nineteen forty seven, जिसके अंदर इसको रेगुलेट किया गया जितनी भी कैपिटल इशू से रिलेटेड होते थे। मकसद जो इनका था, जैसे इसका नाम है, जो मेन फोकस था वो कैपिटल इश्यूज को कंट्रोल करना था। कैपिटल इश्यूज से मतलब है कि जो कंपनियां स्टॉक मार्केट से पैसा जुटाती हैं I P O के द्वारा, इनिशियल पब्लिक ऑफर, तो इनिशियल पब्लिक ऑफर के द्वारा जो पैसा जुटाती हैं उस I P O की जो मनी है वो किस तरीके से यूज़ की जाए, उसको कैसे रेगुलेट किया जाए, मेन फोकस जो है वो सारा इसी पर था। नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के अंदर इस एक्ट को जो है एक एक तरीके से परमानेंटली हमने अडॉप्ट कर लिया, और परमानेंटली अडॉप्ट करने के बाद जो इसको एडमिनिस्ट्रेट करता था एडमिनिस्ट्रेट करता था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसको एडमिनिस्ट्रेट करता था, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है, और उसका जो डिपार्टमेंट था डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, वो इसको मैनेज करता था अपने डिफरेंट ऑफिसेज के थ्रू। जो ऑफिस थे वो होते थे office of controller of capital issues, जो अलग अलग जगह पे ओपन किए गए थे कि इन कैपिटल इश्यूज को कंट्रोल करने के लिए। मकसद तो यही था कि जो कैपिटल मार्केट है वो एक स्मूथली वर्क करे, स्मूथली ग्रो करे, और जहाँ के इन्वेस्टर्स हैं उनको बहुत बड़ा फ़ायदा हो। जो स्पेशल मेन objective थे सीसीआई को इस्टेब्लिश करने के, वो objective थे investment does not go into the wasteful channels, की जो इन्वेस्टमेंट है वो वेस्टफुल चैनल्स में ना जाए एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज़ में ना जाए। यानी कि जो कंपनियां पैसा ले रही हैं पब्लिक से, जो कंपनियां पब्लिक से पैसा उठा रही हैं, उस पैसे का एक प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो, एक अच्छा यूटिलाइजेशन हो कंपनी की लिए और इकोनॉमी के लिए, कंट्री के लिए, और उन इन्वेस्टर की जो कैपिटल है वो ग्रो करे। जो दूसरा मेन objective था वो था कॉर्पोरेट गवर्नेंस का। जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस है यानी कि कंपनी को जो चलाने के तौर तरीके हैं वो काफ़ी पारदर्शी होने चाहिए, काफ़ी साउंड होने चाहिए, काफ़ी अच्छे होने चाहिए। यानी कि जो इन्वेस्टर्स का, क्योंकि देखो इन्वेस्टर जो पैसा लगाता है बड़ी मेहनत करके लगाता है और वो अपनी मेहनत का पैसा स्टॉक मार्केट में लगाता है, सिक्योरिटी मार्केट में लगाता है। अब उस पैसे का जो है मिसयूज़ ना हो, जो भी जो भी प्रमोटर्स हैं उस कंपनी के, वो उस पैसे को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करें, उसका एक प्रॉपर वे में यूटिलाइजेशन करें, जिससे कि कंपनी की भी वेल्थ क्रिएट हो, कंट्री को भी फ़ायदा हो और एज वेल एज इन्वेस्टर की भी जो वेल्थ है वो ग्रो करे। तीसरा जो मेन objective था वो था फ्लो ऑफ ऑफर। जो भी कंपनियां पैसा जुटा रही हैं स्टॉक मार्केट से, जो I P O ला रही हैं, उनका जो फ्लो है उसको एक प्रॉपर कंट्रोल देना। ऐसा ना हो कि एक ईयर के पर्टिकुलर पीरियड में बहुत सारी कंपनियां बहुत सारे ऑफर्स लेके आ जाएं और इसका क्या होगा कि नेचुरली बात है ज़्यादा ऑफर्स आ जाएंगे तो एक लिक्विडिटी प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि लोगों के पास इतना पैसा होगा नहीं कि उनको वो सब्सक्राइब कर पाएँ और वो प्रॉपर वे में नहीं हो। और दूसरा ईयर का पार्ट वो हो सकता है कि जहाँ पर कोई कंपनी जो है वो कैपिटल इशू करने के लिए आए ही नहीं। तो इसके बीच में एक बैलेंस करना बहुत ज़रूरी था। तो इसके ऊपर ये जो तीसरा objective यही था कि जो कैपिटल जो इश्यूज का जो फ्लो है वो एक प्रॉपर रहे, उसके बीच में कोई कंजेशन ना रहे, यानी कि ऐसा ना हो कि किसी पर्टिकुलर पीरियड में तो बहुत ज़्यादा डिमांड हो जाए कैपिटल को रेज करने की और किसी पर्टिकुलर पीरियड में बिल्कुल भी डिमांड ना हो, तो उसके बीच में बैलेंस करना था। लेकिन अगर देखा जाए तो क्या सीसीआई इस चीज़ पे सक्सेसफुल हुआ? नहीं हुआ, नहीं हुआ, क्योंकि इसको बहुत अलग अलग टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया कि सीसीआई जो है किसी भी तरीके से इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाया, ना कैपिटल ग्रो कर पाया, ना एक एक प्रॉपर structure तैयार कर पाया, क्योंकि बहुत सारे इनइफेक्टिवनेस शो होने लगे time to time. Specially nineties तक आते आते जो है सीसीआई की वीकनेस इतनी ज़्यादा हो गई कि लोग इसको uh, बंद करने के लिए, इसको रिप्लेस करने के लिए बहुत ज़्यादा डिमांड उठाने लगे। दूसरा जो मेन रीज़न था वो था malpractices in security market. देखिए, हम यहाँ पर चाहे सिक्योरिटी मार्केट वर्ड यूज़ करें या स्टॉक मार्केट वर्ड यूज़ करें या कैपिटल मार्केट वर्ड यूज़ करें, टॉपिक एक ही है। मेन मकसद यही है कि कैपिटल मार्केट वहीं होती है जहाँ पर लॉन्गर पीरियड के लिए सिक्योरिटी सॉरी सिक्योरिटीज़ को जो है मैनेज किया जाता है, इशू किया जाता है मोर देन वन ईयर के लिए। जैसा कि हमने अपने पिछले टॉपिक मनी मार्केट में पढ़ा था कि वहाँ की जो भी सिक्योरिटीज़ होती हैं वो लेस देन वन ईयर के लिए इशू होती हैं। इसी तरीके से जो कैपिटल मार्केट की जो सिक्योरिटीज़ होती हैं वो मोर देन वन ईयर्स के लिए इशू होती हैं। तो सिक्योरिटी मार्केट को मैनेज करने में जो है काफ़ी माल प्रैक्टिसेस चल रही थी। माल प्रैक्टिसेस मतलब है बहुत सारे मिस कल्चर्स चल रहे थे, बहुत सारे रॉन्ग कल्चर चल रहे थे और उसको रो, रोकने में जो है सीसीआई बिल्कुल भी कामयाब नहीं हुआ। इसलिए भी एक ऐसे इंस्टीट्यूशंस की नीड महसूस होने लगी लोगों को कि जो इनको माल प्रैक्टिसेस को रोक सके। तीसरा, incapable institution for development of stock market. देखिए, जो इंडियन में स्टॉक मार्केट या कैपिटल मार्केट की जो स्पेशल ग्रोथ आई वो आई नाइनटीन एटीज़ के अंदर। स्पेशली जब नाइनटीन एटी में रिलायंस कंपनी आई तब जो है बहुत ज़्यादा इंडियन कैपिटल मार्केट की एक ग्रोथ डेवलप होने लगी। वास्तव में अगर ये कहा जाए कि इंडियन कैपिटल मार्केट को एक नई डायरेक्शन जो दी वो रिलायंस कंपनी ने दी, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। जब रिलायंस कंपनी नाइनटीन एटीज़ में अपना आईपीओ लेके आई तो बहुत सारे लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया, लोगों का ट्रस्ट आने लगा इन्वेस्टमेंट पे। तो एक नाइनटीन एटीज़ बूम उभर के आया जहां पर अलग अलग कंपनियों ने बारह हज़ार करोड़ रुपए बाजार से उठाए। लेकिन जो वो वादे करके आए, बहुत सारे उन्होंने वादे किए कि हम ये करके दिखाएंगे, हमारी कंपनी ये प्रोडक्ट बनाएगी, वो प्रोडक्ट इतना सक्सेसफुल होगा, इतना प्रॉफिट अर्न होगा। तो जितना उन्होंने जो इन्वेस्टर से वादे किए थे वो वादे इतने सक्सेसफुल नहीं हो पाए, जिसकी वजह से जो इन्वेस्टर का ट्रस्ट है वो बिगड़ने लगा था, इन्वेस्टर का ट्रस्ट गिरने लगा था। तो ये भी एक ज़रूरत महसूस हुई कि जिस तरीके से जो प्रमोटर्स हैं कंपनीज़ के वो लोगों को चीट करते हैं तो उसे कैसे रोका जाए, इसके लिए एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनाया जाए। नेक्स्ट जो है the failure to protect investor in security market. जैसा कि कहा कि बहुत सारे फ्रॉड्स होने लगे और इन फ्रॉड्स को कंट्रोल करने के लिए एक इंस्टीट्यूशन की महसूस हुई और उसको फ्रॉड्स को कंट्रोल करने में सीसीआई बिल्कुल भी कामयाब नहीं हुआ। सीसीआई ना केवल इन फ्रॉड्स को भी कंट्रोल नहीं कर पाया और कहीं ना कहीं स्टॉक मार्केट को डेवलप भी नहीं कर पाया। स्टॉक मार्केट को डेवलप करने के लिए जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर की नीड थी वो भी सीसीआई जो है प्रॉपर वे में प्रोवाइड नहीं कर पाया। नेक्स्ट रीज़न जो रहा वो रहा need of proper regulation in security market. फिर एक ऐसे इंस्टीट्यूशन की महसूस हुई कि जो एक अच्छे रूल्स और रेगुलेशंस बनाए, एक एक प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशंस बनाए सिक्योरिटी मार्केट के अंदर, जिन्हें स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाए। उस इंस्टीट्यूशन के पास पावर हो। अगर मान लीजिए कोई इंस्टीट्यूशन जो है इन रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहा है तो उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन जो है ये एसोसिएशन या जो भी बोर्ड है या इंस्टीट्यूशन है वो एक स्ट्रिक्ट एक्शन ले सके, एक पेनल्टी लगा सके उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन के खिलाफ, जिससे कि जो जो गवर्नेंस है वो काफ़ी ईजी हो जाए, कंपनियां जो है प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करे और इन्वेस्टर का जो ट्रस्ट है वो कहीं भी ब्रीच ना हो।
जहां एक और सिक्योरिटी मार्केट को कंट्रोल करने की ज़रूरत थी, वहीं पे एक और दिक्कत थी कि जो भी उस वक्त के जो ला थे, वो जो डिफरेंट ला थे वो डिफरेंट ला जो है अलग अलग थे। यानी कि मान लीजिए कोई फ्रॉड हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए कोई एक पर्टिकुलर ला नहीं था। वो ला जो थे वो स्कैटर्ड थे, काफ़ी बिखरे हुए थे। जैसे कि आपने पढ़ा होगा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आने से पहले कंज्यूमर को भी डिफरेंट ला के अंदर अपनी कंप्लेंट दर्ज करनी पड़ती थी। इन सिमिलर मैनर इन्वेस्टर को भी जो है कंपनियों के डिफरेंट चीटिंग के लिए डिफरेंट तरह के ला थे और उन डिफरेंट ला के में जाकर जो है इन्वेस्टर को अपनी कंप्लेंट करनी पड़ती थी। और इसी का जो है ये जो रॉन्ग प्रमोटर थे या रॉन्ग पर्सन्स थे जो इस स्टॉक मार्केट के अंदर, वो इसका फ़ायदा उठा लेते थे। तो इसलिए भी जो है बहुत ज़रूरत महसूस हुई एक ऐसे इंस्टीट्यूशंस की कि वो एक ऐसा ला बनाए जो सारे जो डिफरेंट स्कैटर्ड ला हैं वो एक पर्टिकुलर जगह पे आ सकें और आसानी से जो है इन फ्रॉडर्स को, इन रॉन्ग पर्सन्स को कंट्रोल किया जा सके। Need to control the venture capital and mutual funds. जहां पर एक तरफ सिक्योरिटी मार्केट को रेगुलेट करने की ज़रूरत थी, उसमें फ्रॉड्स को रोकने की ज़रूरत थी, वहीं पे उसी वक्त में जो है जो दो उभरते हुए बड़े एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो थे venture capital and mutual funds. Venture capital क्या होता है कि जो कोई कंपनी नई स्टार्ट करती है तो उसे पैसे की नीड्स होती है, तो कुछ एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं वो उस कंपनी को एक तरीके से प्रमोट करते हैं या उस कंपनी को एक बैकअप देते हैं, उसको पैसा देते हैं, यानी कि नई नई कंपनियों को अपने बिजनेस को इस्टेब्लिश करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए। इसी तरीके से जो म्यूचुअल फंड्स हैं, जो लोगों का पैसा इकट्ठा करके लगाते हैं सिक्योरिटी मार्केट में, उनको रेगुलेट करने की ज़रूरत थी। तो कहीं ना कहीं एक सिंपल सिक्योरिटी मार्केट को भी रेगुलेट करने की ज़रूरत थी, वहीं दूसरी ओर जो है वेंचर कैपिटल और म्यूचुअल फंड्स को भी रेगुलेट करने की ज़रूरत थी। इसलिए जो सी सी आई के जो रूल्स और रेगुलेशंस है वो किसी को भी प्रॉपर वे में ना तो रेगुलेट कर पा रहे थे, ना प्रॉपर वे में एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर पा रहे थे। तो कहीं ना कहीं सी सी आई की जो वीकनेस थी वही जो है नीड बनी SEBI की। आगे हम डिस्कस करते हैं SEBI के नेक्स्ट टॉपिक को, establishment of SEBI. SEBI establishment कब हुआ, कैसे हुआ और किस तरीके से जो है SEBI जो है पावर में आई। नाइनटीन नाइंटी टू में थर्टीएथ जनवरी को जो जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने एक ऑर्डिनेंस पास पास किया थर्टीएथ जनवरी नाइनटीन नाइंटी टू को। उस ऑर्डिनेंस के थ्रू जो है Security Exchange Board of Act के अंतर्गत जो है SEBI को स्टैच्यूटरी पावर्स दिए गई। फोर्थ अप्रैल नाइनटीन नाइंटी टू को ये जो एक्ट है ये पार्लियामेंट में पास होने के लिए आया और पार्लियामेंट से पास हुआ। ट्वेंटी नाइन्थ मई नाइनटीन नाइंटी टू को गवर्नमेंट ने एक और ऑर्डिनेंस निकाला और इस ऑर्डिनेंस के थ्रू जो है जो भी सी सी आई की एक्टिविटीज़ थी उसको टोटली सस्पेंड कर दिया। और इसके अलावा जो भी सी सी आई ने टाइम टू टाइम गाइडलाइंस निकाली थी उन सबको जो है सस्पेंड कर दिया, निरस्त कर दिया कि अब जो है जो भी रूल्स और रेगुलेशन बनाएगी वो SEBI बनाएगी और SEBI ही इस कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करेगी। तो इस तरीके से SEBI जो है पूरी तरीके से नाइनटीन नाइंटी टू में पावर आ, में आ गई और SEBI ने जो है एक कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करना स्टार्ट कर दिया। अब हम डिस्कस करते हैं objective या purpose of the SEBI act. क्यों SEBI की जरूरत महसूस हुई, क्यों SEBI बनाई गई और क्या सोच कर बनाई गई, किस objective को लेकर SEBI बनाई गई। सबसे पहला मेन objective था protect of interest of investors. जो इन्वेस्टर्स सिक्योरिटी मार्केट में पैसा लगाते हैं उनके इंटरेस्ट को सिक्योर करना, क्योंकि प्रोटेक्ट करना। बहुत सारे लोग जो हैं अपना हार्ड अर्न मनी जो है वो इन सिक्योरिटी मार्केट में लगाते हैं, डिफरेंट तरह के फ्रॉड हो जाते हैं। कभी हर्षद मेहता स्कैम हो जाता है, कभी केतन पारिख स्कैम हो जाता है, डिफरेंट स्कैम्स होते हैं और इन स्कैम्स में उनकी जो हार्ड अर्न मनी है वो बिल्कुल बेकार हो जाती है, वेस्ट चली जाती है। तो उसको कंट्रोल करना जो है बहुत ज़रूरी महसूस हुआ, इसलिए जो है SEBI को एक ये objective लाना पड़ा कि जो इन्वेस्टर का इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, ऐसे सारे स्टेप्स उठाए जाएं जिससे कि इन्वेस्टर के साथ आसानी से चीटिंग ना हो सके। सेकंड objective जो था वो था promote and development of security market. देखिए, जो सिक्योरिटी मार्केट है उसको प्रॉपर वे में डेवलप करना जरूरी था। प्रमोट और डेवलप करने से मतलब है ऐसे एक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना कि जिससे कि कोई भी पर्सन जो है आसानी से सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस कर सके। आज आप देखेंगे कि सिक्योरिटी मार्केट के लिए SEBI ने इतने आ, जो रूल्स और रेगुलेशंस बना दिए हैं, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर दिया है। आज एक नॉर्मल से नॉर्मल पर्सन भी जो है अपने एक मोबाइल फ़ोन, अपने एक स्मार्टफोन से जो है सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस कर सकता है। उसे किसी पे भी डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है, वो अपने मोबाइल से ही किसी भी स्टॉक को बाय कर सकता है, किसी भी स्टॉक को सेल कर सकता है। उसको घर से भी कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इवन घर पे बैठे बैठे ही अपने मोबाइल से म्यूचुअल फंड्स बाय कर सकता है, म्यूचुअल फंड सेल कर सकता है। और इसके लिए जो पेमेंट करनी है या पेमेंट रिसीव करनी होती है वो भी सब कुछ इलेक्ट्रॉनिकल वे में। तो SEBI ने बहुत ज़्यादा प्रमोट करने का मकसद था सिक्योरिटी मार्केट को, जिसमें SEBI काफ़ी हद तक सफल भी हुआ है। थर्ड objective था रेगुलेट the security market, कि सिक्योरिटी मार्केट में जो जितने भी माल प्रैक्टिसेस हैं, जितने भी रॉन्ग वेज चल रहे हैं, उसको कंट्रोल करना ताकि जो इसको प्रॉपर वे में रेगुलेट किया जा सके। और जो डिफरेंट पर्सन्स सिक्योरिटी मार्केट में डील करते हैं, चाहे वो ब्रोकर, सब ब्रोकर, एजेंट, जो भी डिफरेंट पर्सन्स हैं, डीलर्स एटसेट्रा, उन सबको एक प्रॉपर वे में रेगुलेट करना, ताकि उनको रेगुलेट करके उनकी जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको एक प्रॉपर डायरेक्शन देना, उनको प्रॉपर वे देना, जिससे कि इन्वेस्टर जो है वो कंफर्टेबल फील करे, जो ये हमारी जो कैपिटल मार्केट है वो डे बाय डे ग्रो करे। क्योंकि किसी भी कंट्री के लिए कैपिटल मार्केट का ग्रो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं उनको पैसे की नीड्स होती है, तो ये सारा पैसा जो है वो बैंकों से उधार नहीं ले सकती, इसलिए उन्हें डिपेंड रहना पड़ता है कैपिटल मार्केट में। तो कैपिटल मार्केट के थ्रू न केवल कंपनीज का फ़ायदा होता है कि उन्हें मनी मिलती है, लोगों का भी फ़ायदा होता है, क्योंकि लोगों का भी जो पैसा है वो कैपिटल मार्केट में जब लगता है तो वो ग्रो करता है, और कैपिटल मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट होता है, जो ग्रो करता है, वो बैंकों में जो एफ डीज़ पे इंटरेस्ट मिलता है उससे कहीं ज़्यादा होता है। इवन दो उसमें रिस्क भी बहुत ज़्यादा होता है, ऐसा नहीं कहेंगे कि रिस्क नहीं होता। उसी रिस्क को कंट्रोल करने के लिए, उसी रिस्क को मिनिमाइज़ करने के लिए जो है सिक्योरिटी मार्केट को मतलब जो रिस्क है उसको मिनिमाइज़ करने के लिए जो थर्ड objective बनाएगा that is regulate the security market. Even fourth objective था मैटर्स कनेक्टेड there with और इंसिडेंटल there to, कि ऐसे इन तीन objective के अलावा ऐसे कोई भी मैटर, ऐसा कोई भी टॉपिक जिसे SEBI को लगता हो कि इसको कंट्रोल करना या इसको मैनेज करना ज़रूरी हो, क्योंकि uh, जो Security Exchange Board of India work करती है वो कैपिटल मार्केट में वर्क करती है, और यहाँ पर जो बिजनेस के वर्ल्ड हैं, बिजनेस की जो एक्टिविटीज़ हैं वो डेली बेसिस पे चेंज होती रहती हैं। इसका जो एनवायरनमेंट है वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, और इस चेंजिंग एनवायरनमेंट में किस तरीके से बेटरमेंट की जा सकती है वो इम्पोर्टेंट था। तो जो फोर्थ objective है कि जो भी चेंजिंग एनवायरनमेंट में कुछ नई दिक्कतें निकल के आएंगी, कुछ नई प्रॉब्लम निकल के आएंगी, उनको भी सॉर्ट आउट करना भी जो है SEBI का objective था। Come to the next topic. अब हम डिस्कस करते हैं मैनेजमेंट ऑफ the board, कि बोर्ड मैनेजमेंट क्या होता है, या यूं कहें कि जो SEBI का ऑपरेशंस है वो किस तरीके से होता है। इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला जो इसके अंदर पहला टॉपिक आता है वो आता है फॉर्मेशन ऑफ बोर्ड, किस तरीके से जो है बोर्ड बनता है। देखिए इसको बड़े ध्यान से समझिएगा क्योंकि इस पर objective क्वेश्चंस भी आ सकता है। सबसे पहले नंबर एक, इसमें एक चेयरमैन होता है जो कि पूरे बोर्ड का हेड होता है। ये चेयरमैन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट इसको अपॉइंट करती है। दूसरा, इसमें दो मेंबर अलग और होते हैं चेयरमैन के नीचे, और वो होते हैं offices of the ministry of central government, यानी कि जो केंद्र सरकार है उनके जो ऑफिसेज होते हैं वहाँ से दो मेंबर होते हैं। और वो दो मेंबर कौन से होते हैं? वो मेंबर वो होते हैं जो कि ऑलरेडी डील कर रहे हों finance and administration of company act, जो भी कंपनी एक्ट है, चाहे पुराना नाइनटीन फिफ्टी सिक्स या न्यू कंपनी एक्ट दो हज़ार तेरह, उससे रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को वो डील कर रहे हो, उससे रिलेटेड कामों को डील कर रहे हो, यानी कि उन्हें कंपनी एक्ट के फाइनेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन की नॉलेज होनी चाहिए। उन दो दो पर्सन्स जो है ऐसे डिपार्टमेंट से अपॉइंट किए जाते हैं, और इन्हें कौन अपॉइंट करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। तीसरा, एक मेंबर जो है अपॉइंट किया जाता है आर बी आई ऑफिशियल से, और इसे अपॉइंट कौन करता है? आर बी आई यानी कि Reserve Bank of India appoint करता है। चौथा, पांच और मेंबर अपॉइंट किए जाते हैं, और ये जो पांच मेंबर और अपॉइंट किए जाते हैं इसमें से कम से कम तीन मेंबर होल टाइम मेंबर होने चाहिए, यानी कि पूर्णकालीन होने चाहिए, जिनका पूरे टाइम के लिए वो एक तरीके से अपना समय दें ऑर्गेनाइजेशन को।
और ये मेंबर भी कौन अपॉइंट करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। रिपीट करता हूं मैं एक बार, चेयरमैन कौन अपॉइंट करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, जो कि पूरे बोर्ड का हेड होता है। दो मेंबर सेंट्रल गवर्नमेंट के ऐसे ऑफिस से, से अपॉइंट किए जाते हैं जिन्हें कि कंपनी एक्ट, चाहे वो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स है या लेटेस्ट कंपनी एक्ट दो हज़ार तेरह है, उसके फाइनेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन की नॉलेज हो। एक जो मेंबर है अपॉइंट किया जाता है आर बी आई के द्वारा, जिसे रिजर्व बैंक के एक्टिविटी से रिलेटेड नॉलेज हो। और पांच मेंबर और अपॉइंट किए जाते हैं जिसमें कम से कम तीन मेंबर होल टाइम हो, बाकी दो जो हैं वो पार्ट टाइम हो सकते हैं। और ये मेंबर भी कौन अपॉइंट करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। तो ये तो होता है फॉर्मेशन ऑफ बोर्ड। अब इसमें जो चेयरमैन और मेंबर अपॉइंट किए जाते हैं उनसे ये उम्मीद की जाती है कि उनके पास एक पर्सनल कैपेबिलिटी होगी, उनके पास एक गुड नॉलेज होगी, गुड एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि उन्हें जो है अल्टीमेटली डील करना है सिक्योरिटी मार्केट से रिलेटेड प्रॉब्लम से। तो उनके पास एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस होनी चाहिए और अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए सिक्योरिटी मार्केट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उनसे डील करने की। इसके अलावा उनके पास स्पेशल नॉलेज होनी चाहिए, जस्ट लाइक लॉ की, फाइनेंस की, इकोनॉमिक्स की, अकाउंटिंग की, एडमिनिस्ट्रेशन की, या फिर कोई भी ऐसी फील्ड की जिसे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ज़रूरी समझती है कि उसके मेंबर में होना ज़रूरी है। तो इस तरीके से जो है सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड का जो फॉर्मेशन होता है। सेकंड जो आता है that is the term of office and conditions of service. देखिए, जो भी चेयरमैन है बोर्ड के और मेंबर हैं, उनके जो ऑफिस और कंडीशंस के जो टर्म्स हैं, जो भी सर्विस के टर्म्स हैं, वो वही होती हैं जो कि SEBI act nineteen ninety two और अमेंडेड डिफरेंट एक्ट्स के अंदर डिफाइन की गई हैं, और वो भी जो उसके अंदर प्रिस्क्राइब की गई है उसके अकॉर्डिंग ही होती है। उन्हीं रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो अप करना पड़ता है। लेकिन मान लीजिए कि क्या किसी पर्सन को या किसी मेंबर को हम पहले टाइम से पहले नहीं हटा सकते? यस, बिल्कुल हटाया जा सकता है। किसी भी मेंबर को उसकी टाइम पीरियड पूरा होने से पहले ही हटाया जा सकता है, बशर्ते उसके बदले में जो है उसको या तो तीन महीने का नोटिस देना होगा। अगर तीन महीने का नोटिस नहीं दिया जाता तो उसे थ्री मंथ की सैलरी विद अलाउंसेस, जितने भी भत्ते हैं उस भत्तों के साथ जो है तीन महीने की तनख्वाह और उस भत्तों समेत उसे देना पड़ेगा हर्जाने के रूप में। तीसरा अब आता है removal of member from office. जो दूसरे में अगर मेंबर की जो सर्विस है उसको पहले ख़त्म कर रहे थे, कई अलग रीज़न से होता है, लेकिन जो यहाँ पर मेंबर को रिमूव किया जा रहा है उसके रीज़न बड़े डिफरेंट होते हैं। जब मेंबर को कंटिन्यू रखना पॉसिबल नहीं होता या बाय लॉ उसको हटाना जो है बहुत ज़रूरी हो जाता है, खासकर ऐसे केसेस में जब मेंबर कुछ ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है जो कि लाफुल नहीं है या अगेंस्ट है उसको कंटिन्यू रखना। जैसे मान लीजिए कभी भी कोई मेंबर जो है वो इंसॉल्वेंट यानी कि दिवालिया डिक्लेयर हो जाए तो उस केस में जो है उसको ऑफिस से रिमूवल कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। या फिर किसी मेंबर को कोई कॉम्पिटेंट कोर्ट है वो अनसाउंड माइंड यानी कि स्वस्थ मस्तिष्क का नहीं मानती, अस्वस्थ मस्तिष्क का मानती है, तो उस केस में भी जो है उस मेंबर को जो है ऑर्गेनाइजेशन से टाइम से पहले हटा दिया जाएगा। या फिर आ, कोई मेंबर अपनी जो आ, ऐसा कोई वर्क करता है जो कि इमोरल है या करप्ट है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा बड़ा कोई करप्शन कर दिया, कोई इमोरल एक्टिविटीज़ कर दी, तो उस केस में भी जो है उस मेंबर को टाइम पीरियड से पहले हटा दिया जाएगा। या फिर हो सकता है कि उस मेंबर ने अपनी जो पोजीशन है उसका कोई मिसयूज़ किया हो और उसके मिसयूज़ करने से जो एक ट्रस्ट जो है वो ख़त्म हो गया हो और ऐसे मेंबर को उस ऑर्गेनाइजेशन में कंटिन्यू रखना ऑर्गेनाइजेशंस की भी जो गुडविल है उसको नुकसान पहुंचाती हो और as well as public interest के भी अगेंस्ट हो, तो ऐसे मेंबर को भी जो है टाइम से पहले हटाया जा सकता है। फोर्थ आता है मीटिंग्स, और यूँ कह सकते हैं ऑपरेशन ऑफ the board, कि किस तरीके से बोर्ड का ऑपरेशन चलता है। देखिए, जहाँ तक सवाल है मीटिंग्स का, SEBI की जो मीटिंग्स हैं उसके जो टाइम और प्लेस है या जो रूल्स ऑब्जर्व करने रूल्स ऑब्जर्व करने होते हैं, उनको फॉलो करना होता है, जो भी प्रोसीजर्स होते हैं वो वही होते हैं जो भी Security Exchange Board of Act के अंदर मेंशंस हैं। उन सारे रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो अप करना chairman as well as members के लिए ज़रूरी हो जाता है। और जो भी बोर्ड की मीटिंग्स में डिसीजन लिए जाते हैं वो डिसीजन लिए जाते हैं मेजोरिटी ऑफ वोट से। जो मेंबर्स हैं वो वोटिंग करते हैं और जिसके भी फेवर में, जिस भी चीज़ के फेवर में ज़्यादा वोट्स होते हैं वही डिसीजन जो है वो ले लिया जाता है। लेकिन इन केस मान लीजिए जो वोट्स हैं वो इक्वल हो जाए, यानी कि दोनों तरफ के जो वोट्स हैं वो बराबर हो जाए, फिर क्या किया जाएगा? उस केस में जो चेयरमैन होता है या फिर प्रिसाइडिंग मेंबर, मान लीजिए किसी भी वजह से जो चेयरमैन है वो प्रेजेंट नहीं है या पोस्ट वैकेंट है, उस केस में जो भी मेंबर उस मीटिंग को हैंडल कर रहा है, चेयर कर रहा है, हेड it कर रहा है, उसका जो वोट्स होता है वो कास्टिंग या सेकेंडरी वोट हो जाता है। वो वोट डालेगा और वो जो जिस चीज़ के फेवर में वोट डालेगा वही जो है वो डिसीजन मान्य हो जाएगा। तो इस केस में जो है जो मतलब जो भी डिसीजन लिए जाते हैं बोर्ड में वो सारे वोटिंग के द्वारा लिए जाते हैं और जो भी मेजोरिटी जिस फेवर में होती है वही डिसीजन को मान्य कर लिया जाता है। एक तरीके से एक डेमोक्रेटिक ऑपरेशन होता है सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड का। इसके अलावा जो है मान लीजिए कोई मेंबर है वो बोर्ड का एक मेंबर है और एज वेल एज किसी कंपनी का डायरेक्टर भी है, और मान लीजिए बोर्ड में कोई ऐसा मैटर डिस्कस किया जा रहा है, कोई ऐसा मैटर डिस्कशन में लाया गया जो कहीं ना कहीं उस कंपनी के डायरेक्ट या इनडायरेक्ट उसको इम्पैक्ट करता हो, तो क्योंकि वो उस कंपनी का डायरेक्टर भी है और उस मेंबर भी है SEBI बोर्ड का, तो उस केस में उस मेंबर को डिस्क्लोज करना ज़रूरी हो जाता है कि ये जो मैटर है कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट उसका क्या इंटरेस्ट है इस मैटर में, और जो भी आने वाले टाइम में उस मैटर से रिलेटेड मीटिंग हो उस मेंबर को उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए, ताकि उस डिसीजन लेने में उसका कोई भागीदारी नहीं होनी चाहिए।
ये ज़रूरी हो जाता है ऐसे किसी भी मेंबर्स के लिए। और यहाँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान देने वाली ज़रूरत है कि जो बोर्ड के डिसीजन है वो हर हाल में आ, मानने होंगे। मान लीजिए किसी टाइम में जो मेंबर्स की सीट है वो वैकेंट है, अभी सारे मेंबर्स पूरे नहीं हैं, तो भी जो भी डिसीजन है वो मेजोरिटी के बेस पे लिए जाएंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि सारे जो मेंबर्स की पोस्ट है वो फिलअप होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर बोर्ड को लगता है कि उसके कामों को पूरा करने के लिए और एम्प्लॉयज़ और और ऑफिसर्स की ज़रूरत है, तो जो Security Exchange Board of India है वो और पर्सन्स या और मेंबर्स जो है एम्प्लॉयज़ और ऑफिसर्स अपॉइंट कर सकता है, जो भी SEBI के रूल्स और रेगुलेशंस है as per SEBI employees related service employee service related से रिलेटेड जो भी एक्ट से रिलेटेड जो भी ला है उसको फॉलो अप करते हुए। तो मेन ये वे होता है मैनेजमेंट ऑफ बोर्ड का। इस तरीके से जो मैनेज होते हैं मेन इन फोर पॉइंट्स में: formation of board, the term office and condition service, removal of member from office and meetings, और you can say operation of board. दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और आप जो हमने टॉपिक डिस्कस किए हैं उस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी है उसे कमेंट बॉक्स में डालिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे फेसबुक चैनल के पेज GULYANI CLASSES पे। आप अपनी क्वेरी हमें ईमेल भी कर सकते हैं हमारी email I D Gulyani classes at Gmail dot com पर। मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के साथ, एक न्यू वीडियो लेक्चर के साथ बहुत जल्दी। Thank you.